पूर्व मुख्य मंत्री शिवराज ची चोहान अब केंद्र क्रिशी मंत्री बन गए हैं लेकिन ऐसा लगता है मानों उनके जहन में अभी तक मुख्य मंत्री वाली ही भावनाय नहीं थे दरसल दिल्ली में आज़ित एक कारिक्रम में शिवराज ने अपने संबोधन के दोरान खुद को बार-बार मुख्य मंत्री के रूप में उल्लेखित किया हालाकि बाद में मामलास संभालते हुए उन्होंने कहा अभी समय लगेगा खुद को बदलने में नहीं दिल्ली में NCR के कारिक्रम में केंद्रिक्रिशी एवं किसान कल्यान मंत्री शिवराज ची चौहान का संबोधन अब चर्चा में है दरसल शिवराज ची चौहान संबोधन के दोरान खुद को बार-बार मुख्य मंत्री बता रहे थे इस दौरान क्रिशी मंत्री विशेपर आयज़ित कारिक्रम में केंद्र क्रिशी मंत्री शिवराज ची चोहान ने कहा हमें क्रिशी को आगे ले जाना है और किशानों का कल्यान सुनश्चित करना है। प्रदान मंत्री का वीजन ही हमारा मिशन है जस दिन मैं त्रिशी मंत्री बना हूँ, दिन रात नहीं सोचते रहते हैं कि इससे बैतर कैसे किया जाए। इसी संबोधन के दौराज शिवराज ची चौहान खुद को मुख्यमंत्री के रूप में पेश करते रहे, संबोधन के अंत में शिवराज खुद हस पड़े और कहा, मैं खुद को बार बार मुख्यमंत्री बोल रहा हूँ, आदत धीरे धीरे चली जाएगी। गौर्दलव है कि दिसंबर 2023 में मद्रिप्रदेश विधान सबाज चुनाओ में अपनी दम पर बीजेपी को बंपर जीत दिलाने के बाद शिवराज सी चौहान ने अंतिम समय तक मुख्यमंत्री बनने की पोरी कुशिश लिए, लेकिन नरिंद्र मोदीवा अमिच शा ने उन लेकिन जब राजजी में कोई जगह नहीं बनी तो उन्हें लोकसभाव चुनाओ लड़वाया गया, शिवराज सी चौहान के इंद्र पर अब किर्शी मंत्री है लेकिन अभी भी लगता है कि उनके मन में मुख्यमंत्री बनने की चाहत, उसे चाहत के कारण उन्होंने कारि मुख्यमंत्री नहीं किर्शी मंत्री में चार वार मुख्यमंत्री अब बीस एक साल रहा हूं तो कुछ दून तो लगेंगे भूलने में तो वहाँ भी मुझे यह गुमान नहीं था कि हम यह सब जानते हैं मैं सूची बन वारा था को और बनाओ पाठख जी को यह पताए को और किस किस से मिलूँ मैं आप सब से बात करना चाहता हूं क्योंकि मुख्यमंत्री कोई सब विस्यों का मुख्यमंत्री नहीं किर्शी मंत्री में है चार वार मुख्यमंत्री अब बीस एक साल रहा हूं तो कुछ दम तो लगें के भूड़ने तो महाँ भी मुझे ये गुमान नहीं था कि हम ये सब जानते हैं